विपक्षी एकता को अरविंद केजरीवाल की चुनौती। क्या ये सही है कि अरविंद केजरीवाल है भाजपा का छोटा रिचार्ज? हम करेंगे आज साबित कि आखिर आम आदमी पार्टी को क्यों कहा जाता है बीजेपी का छोटा रिचार्ज। देखें पूरी रिपोर्ट, पटना की गलियों में आम आदमी पार्टी का नया नाटक।
भारतीय जनता पार्टी को देश से उखाड़ फेंकने के लिए लगातार विपक्षी विपक्षी दल एक साथ हो रहे हैं, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा है कि विपक्षी दल एक साथ हो सकते हैं। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि विपक्षी विपक्षी जो एकता है उसमें चोट नजर आ रही है। विपक्षी एकता टूटने के कगार पर है। उम्मीदें जो लगाई जा रही थी, 23 जून को पटना के सरजमीन पर तमाम तर विपक्षी दलों ने अपना एक मीटिंग किया और जिस मीटिंग के तहत एक मैसेज देना था भारतीय जनता पार्टी को कि उनके खिलाफ तमाम तर विपक्षी पार्टी एकजुटता का परिचय देगा और तमाम विपक्षी पार्टी मिलकर चुनाव लड़ेंगे। लेकिन इस विपक्षी एकता को चोट देने के लिए आम आदमी पार्टी ने कसर उठा लिया है। अक्सर आम आदमी पार्टी पर आरोप लगाया जाता है, आम आदमी पार्टी के बारे में कहा जाता है कि ये भारतीय जनता पार्टी का छोटा रिचार्ज है। इस बात पे कितनी सच्चाई है, क्या ये बात सही है? अगर आप हमारी वीडियो को अंत तक देखते हैं तो शायद आपके मन में जो आशंका है, जो आपके मन में जो सवालात है, जो आपके मन में जो शंका है वो दूर हो सकता है। बड़ी तेजी के साथ एक चीज़ वायरल हो रही है जिसमें लिखा हुआ है, पहले करो समर्थन अध्यादेश का, फिर करेंगे समर्थन विपक्षी एकता के जनादेश का। जी हाँ, पहले करो समर्थन अध्यादेश का, फिर करेंगे समर्थन विपक्षी एकता के जनादेश का। कुछ इसी तरह की बैनर पटना के सरजमीन में आम आदमी पार्टी के द्वारा लगाया जा रहा है। तमाम तर विपक्षी दलों की जब मीटिंग पटना में हुआ था तो एक बात पर सहमति बनाई गई थी कि सिर्फ विपक्षी एकता को मजबूत करने के लिए बातें की जाएगी, कोई पार्टी अपना तरफ से अपना अध्यादेश पेश नहीं करेगा। लेकिन आम आदमी पार्टी के द्वारा अपना अध्यादेश पेश किया गया। हालांकि आम आदमी पार्टी के अध्यादेश पर बात नहीं हुई, उन्हें सिरे से खारिज कर दिया गया। लेकिन अब पटना की सड़कों पर बैनर लगाकर विपक्षी एकता में चोट दिया जा रहा है। आम आदमी पार्टी का कहना है कि अरविंद केजरीवाल एक अच्छे लीडर हैं। मौजूदा वक्त में अगर कोई नरेंद्र मोदी से मुकाबला कर सकता है, अगर कोई उन्हें उखाड़ फेंक सकता है तो अरविंद केजरीवाल है। इसीलिए अरविंद केजरीवाल को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाया जाए। अगर विपक्ष अरविंद केजरीवाल को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाता है तो फिर आम आदमी पार्टी विपक्षी एकता को मजबूत करने में काम करेगा, विपक्ष के एकजुटता में सहमति होगा, सहमति दिखाएगा। अगर ऐसा नहीं करता है तो आम आदमी पार्टी फिर विपक्ष से दूरियां भी बना सकता है। हमने आपको शुरुआत में कहा कि आम आदमी पार्टी के बारे में कहा जाता है, अक्सर उनके विरोधी कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का छोटा रिचार्ज है। ऐसा क्यों कहते हैं? पूरे विपक्षी दल प्रधानमंत्री के चेहरे को दरकिनार कर विपक्षी एकता की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि पहले जीत तो जाए, फिर हम लोग बंद कमरे में बैठकर तय कर लेंगे कि प्रधानमंत्री का चेहरा कौन होगा। पहले हम जो मिशन है भारतीय जनता पार्टी को 2024 से देश की सत्ता से बेदखल करने का, उस पर कामयाब तो हो जाए, उस पर काम तो कर लें। लेकिन आम आदमी पार्टी ने एक नया अध्यादेश लाकर, एक नई बात लाकर, एक नए बैनर बना करके एक संदेश दे रहा है कि वो विपक्षी एकता को कमजोर करने की कोशिश कर रहा है। पटना की गलियों में, पटना की सड़कों पर यह बैनर देख रहा है जिसमें लिखा हुआ है, पहले करो समर्थन अध्यादेश का, यानी आम आदमी ने जो अध्यादेश दिया है उसका समर्थन करो, फिर करेंगे समर्थन विपक्षी एकता के जनादेश का। आम आदमी पार्टी के इस सोच को, आम आदमी पार्टी के इस तरीके को, आम आदमी पार्टी के इस रवैये को आप क्या कहना चाहेंगे? कमेंट में आप अपनी राय दे सकते हैं। विदा लेना चाहेंगे आपसे, गुजारिश करेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को दबाते रहे। धन्यवाद, शुक्रिया, आदाब।